omshanti. 22 नवंबर की शुभ में आप सबका स्वागत है। कर्म करते समय कर्म योगी ऐसे कर्म करें ताकि लोगों को ये समझ आए कि इनकी जो पर्सनालिटी है बहुत ही रूहानी पर्सनालिटी, बहुत स्ट्रॉन्ग पर्सनालिटी है और ये कर्म योगी हैं और औरों को अनुभव करा सकते हैं उस कर्म योगी होने का। परमात्मा कहते हैं कर्म करते शक्तिशाली स्टेज पर स्थित हो, रूहानी पर्सनालिटी का अनुभव कराने वाले कर्मयोगी भवा। आप बच्चे सिर्फ कर्म करता नहीं, मतलब कि जो वर्कर्स होते हैं हर दिन काम किया, नौकरी में गए वापस आ गए, हर दिन बिजनेस दुकान खोली वापस आ गए, आप वो ही नहीं हो, लेकिन योग युक्त होकर के कर्म करने वाले कर्मयोगी हो। योग युक्त मतलब कि हर कार्य करते समय परमात्मा से परमिशन मांगना, परमात्मा से गाइडेंस मांगना और उनकी गाइडेंस पर चलना जो कि मुरली में है, उनसे वार्तालाप करना, meditation में बातचीत करना उनसे कि क्या ये सही रहेगा, क्या ये करना सही रहेगा कि नहीं। तो आप द्वारा हर एक को ये अनुभव हो कि यह काम तो हाथ से कर रहे हैं लेकिन काम करते भी अपनी शक्तिशाली स्टेज पर स्थित हैं। तो दूर से ही देख करके आपको लोगों को ये पहचान आए कि इनको फीलिंग हो कि जो लोग काम कर रहे हैं कितना फोकस होकर काम कर रहे हैं, कितना अटेंशन से काम कर रहे हैं और कितनी शक्तिशाली स्टेज पर है, इनको कोई चीज़ असर नहीं कर रही, इनको कोई अगर नुकसान हो जाता है, कोई अगर बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है, बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट या बहुत ज़्यादा उदास होना, ये सारी चीज़ों का इनको असर नहीं पड़ रहा है जब ये काम कर रहे हैं। चाहे साधारण रीति से चल रहे हैं, खड़े हैं, आप कहीं जा भी रहे हैं, आप खड़े हैं, लेकिन रूहानी पर्सनालिटी का दूर से ही अनुभव हो। लोगों के ज़्यादातर देखे जाते हैं तो चेहरे जाते हैं, देखे जाते हैं उदास होते हैं या चिंता में होते हैं। आज दुनिया में अगर आप देखो चलते हुए रोड में लोगों को, उनके चेहरों को अगर आप ऑब्जर्व करो तो उदास होते हैं, चिंता में होते हैं, परेशान होते हैं। लेकिन जो रूहानी, जो रूहानियत में होते हैं आत्माएं, उनके चेहरे पर चमक होती है, उनके चेहरे पर एक नूर होता है। ऐसा लगता है कि इनको देखने से लगता है कि ये बहुत ही खुशहाल हैं, बहुत ही सुखी हैं ये लोग, जबकि उनके पास में कुछ धन दौलत कुछ भी ज़्यादा ना हो, लेकिन वो औरों से बहुत सुखी दिखते हैं। जैसे दुनियावी पर्सनालिटी आकर्षित करती है, ऐसे आपकी रूहानी पर्सनालिटी, purity की पर्सनालिटी, कौन कौन सी? रूहानी पर्सनालिटी, purity की पर्सनालिटी, ज्ञान व योगी तू आत्मा की पर्सनालिटी स्वतः आकर्षित करेगी। तो ये सारी क्वालिटीज़ हमारे अंदर होनी चाहिए, तब जाकर के और आत्माएं हमसे आकर्षित होंगी। दुनियावी तरीके से तो बहुत सारे लोग अब डिफरेंट डिफरेंट पर्सनालिटी से आकर्षित होते हैं, रंग रूप देख करके, ड्रेसअप देख करके, धन दौलत देख करके, कौन सी गाड़ी से उतर रहे हैं, कौन सी स्टेज पे चढ़ रहे हैं, कितने लोग उनको जानते हैं, पहचानते हैं, कितने पॉपुलर हैं वो, तो ये बाहर की पर्सनालिटी होगी दुनियावी। ये परमात्मा कहते हैं कि आपकी जो पर्सनालिटी वो विजडम की, ज्ञान की पर्सनालिटी, योगी तो होने की पर्सनालिटी, purity की पर्सनालिटी, इससे भी आप और आत्मा को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर सकते हो उनके भले के लिए, उनको यूज़ करने के लिए नहीं, उनके भले के लिए। सो, ये सब कुछ सिखाया जाता है brahmakumaris में, आप भी सीख सकते हैं। omshanti इसके साथ।